हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे ही होंगे। आज हम सीखेंगे Bank of India ka new ATM card apply kaise karte hain, ठीक है। और चलिए चलते हैं गूगल पे। उस पर बस आपको करना क्या है, आपको बस जाना है गूगल में, गूगल में जाना है और यहाँ आपको, मैं अभी बैक जाता हूँ, यहाँ पर लिखना है Bank Of India, ये नीचे आ गया है, आप इस पर क्लिक कर सकते हो। Bank of India आपको आप यहाँ सर्च कर लेना है। ये हमारा आ गया Bank of India का वेबसाइट आ गया। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ये खुल रहा है। इसके बाद आपको ऊपर से गिनती करिएगा, एक दो तीन चार, चौथा नंबर पे, चौथा नंबर पे आपको बस क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद कुछ ऐसे फेस आएगा, ये देखिए आ गया ऑनलाइन ATM apply और ट्रांजैक्शन जो आप पहले से जो अप्लाई हुआ है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। चलिए मैं अभी अप्लाई करते हैं। ये देखिए हमारा आ गया। आप ये फॉर्म भरना है, पहले अपना नाम लिख लेना है, पहले अपना नाम लिखना है। चलिए मैं अभी लिखता हूँ, राकेश। इंडिया इसमें सेलेक्ट कर लेना है और मोबाइल नंबर यहाँ आपको डाल देना है। उसके बाद मोबाइल नंबर डालने के बाद एक ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको इसमें कौन सा कार्ड चाहिए, डेबिट कार्ड, डेबिट कार्ड ये आपको डेबिट कार्ड पे सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद नीचे आना है, आप मतलब ये पूछ रहे हैं आप कस्टमर है इस बैंक की, तो आपको यस कर देना है अगर आप कस्टमर हैं। उसके बाद इसमें आपको अकाउंट नंबर डालना है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट राज्य सेलेक्ट करना है, फिर से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, उसके बाद सिटी सेलेक्ट करना है और यहाँ पर कैप्चा ये जो जो भी लिखा है, अगर दिखता होगा, जो भी लिखा है ये आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट पे ओके कर देना है। सबमिट पे ओके करने के बाद आपको एक ओटीपी मिलेगा। ओटीपी आप डालिएगा। ओटीपी डालने के बाद वो सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद से आपको एक घंटे या आधा घंटे के अंदर अंदर आपको एक कॉल आएगा वेरिफिकेशन के लिए। तो आप घबराइएगा मत, जो भी पूछेगा लोग उसका सही सही आप उसका जवाब दे दीजिएगा, ठीक है। उम्मीद है वीडियो देख करके आप लोग सीख लिए होंगे। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपका एक लाइक ये हमारा वीडियो के लिए काफ़ी है, क्योंकि वीडियो का लाइक मिलेगा तभी वीडियो दूसरे के पास जाएगा। प्लीज़ लाइक करिए और समझ में नहीं आया है तो आप हमें कमेंट करिए, हम आपको जवाब देंगे उसका।